हुआ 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 है आप तमोन लोगों का मैं क्रांतिकार इस्तक्बाल करता हूँ आपको जभी मुर्लान सलाम पेश करता हूँ दोस्तों आप जानते हैं कि ये चुनाव और इस चुनाव में आदर्स आचार संगिता लगा हुआ है हलाकि ये बड़ी अजीब बात है कि देश के पढ़ान मंत्री ही इस आदर्स आचार संगिता की धज्जियां हुआ रहे है लेकिन लेकिन हम देश में लोग तंत्र में भरोसा करने वाले लोग हैं हैं कि नहीं हैं इसलिए हम नियम कानून का पालन करेंगे और नियम काइदा ये कहता है कि हमारे पास वक्त की बहुत कमी है इसलिए मैं सबसे पहले मापी मांगना चाहता हूँ हमारे पार्टी के जो बरिष्ट नेता है हमारे राज्जी के जो बरिष्ट नेता है हमारे जिले के जो बरिष्ट नेता हैं और हमारे समर्थन में डॉक्टर दफील खांग से लेकर सहला राशिद से लेकर एम यूस्यू के प्रेशिडंट और तमाम लोग जो इस सभा में मौझूद हैं लेकिन मैं उनको बता और स्पीकर यहां नहीं मिला सकता हूँ इसके लिए आउन से हाथ जोड़ कर माफी मांगता हूँ दोस्तों इसके साथ साथ मैं माफी मांगना चाहता हूँ यह कौन यात्री हैं इस सभा की वज़ा से इस यातायात में जो थोड़ी सी परेशानी हुई है और हमारी विशाल रैली के चलते विशाल जन जन जट्था के चलते जो परेशानी हुई है उसके लिए आप तमाम लोगों से हाथ जोड़ करके माफी मांगता हूँ दोस्तों आप सब जांगते हैं कि हमारे बेगुसराय जिला में चुनाव है बेगुसराय लोग सबाच्छेत्र का चुनाव हो रहा है और आप में से कोई इस बात को इंकार नहीं कर सकता खुद भाजपा के लोग जो मोदी मोदी का मंत्र जपते हैं वो भी इस बात से इंकार नहीं कर सकते जो बात 2014 में गणारस के लिए हो रही थी वही बात 2019 में बेगु सराई के लिए हो रहा है इसको बात है इस मिट्टी में कि बेगु सराई बेगु सराई की चर्चा चारो तरफ हो रही है लेकिन हम लोगों को एक बात समझना होगा कि इस बेगु सराई बेगु सराई की चंचा में एक और बड़ी खतरनाक चीज हो रही है वो खतरनाक चीज ये है कि भाजपा चुराओ जीतने के लिए लागातार बेगु सराई की धर्ती का अपमान कर रही है दिनकर जी की पुन्नितिती के मौके पर कहते हैं, कि दिनकर जी की जैनती है। और जब वेगु सराय के लोग जो मंठ पर खरे थे, उन्होंने टोका, तो कहते हैं, जन्म तिथी और पुन्न तिथी में कोई अंकर नहीं मालूम हो, वो क्या ठाक इस देश को चड़ाएंगे, मैं उनको चुनों की दोना काता हूं। और घाशन के पहले वाक इसे लेकर आखरी वाक तक जो एक बात कमन थी, वो ये थी कि वो सामने से जूट हो रहे थे। और जूट, इस तरीके का जूट कि एक कहावत बरी मस्बूर है, ठोथा चना भाजे घना। तो ये जो ठोथा चना थे, ये बहुत घना बाज रहे थे। लेकिन बाजते बाजते वो बाज गए जो इनको बाजना नहीं था। इन्होंने कहा कि बरावानी फर्टिलाइजर बंद हुआ है कॉंग्रेस के जमाने में। अडल व्यारी बाजपई कॉंग्रेस में थे। आडवानी जी को भी कॉंग्रेस में भेज दिया है क्या। ये अपने भी राज काज को कॉंग्रेस का राज काज बताते हैं और बीच में जो भाजपा का शाशन है उसको जोड़ करके कहते हैं कि 70 साल में इस देश में कुछ नहीं हुआ मेरा सवाल ये है कि आप अगर उनकी बातों को ध्यान से सुनेंगे तो आप एक बात पहसूद करेंगे कि उनके पास इस देश के लोगों के लिए बेबुसराय के आम आवाम के लिए कोई एजंडा नहीं है कोई मुद्दा नहीं है इसलिए वो यहां आए हैं बेबुसराय को आपमानित किये हैं और जूट बोलने काता हो किये हैं इसलिए मैं आप तमाम बेगुत राय के लोगों से याग्रा करना चाहता हूँ कि आज जब आप बेगुत राय लोग सभा छेत्र में चुना प्रचार को देख रहे हैं तो आप एक चीज गौर से देखा होगा कि हमारे लोग जो इस लड़ाई में ये समझते हैं कि अगर लोग तंत्र में चुना हो रहा है तो वो लोगों के सवाल पर होगा वो लोगों के मुद्धों पर होगा वो घर घर जा रहे हैं और बेगुत राय के लोगों को बता रहे हैं कि उनका मुद्धा क्या है उन से जानने की कोशिश कर रहे हैं कि उनका सवाल क्या है लेकिन आप देखेंगे कि जो भाजपा के लोग हैं उनके पास कोई मुद्धा नहीं है सिवाए इस बात का कि वो क्या काम किये हैं ये जंदा को बताने के लिए तयार नहीं है वो ये गिनार हैं कि विपक्ष की क्या कमी है आप मुझे बताईए कि अगर विपक्ष में कमी नहीं होती अगर विपक्ष के उपर जंदा ने सवाल नहीं खड़ा किया होता तो आप बताईए कि क्या वेगू सराय के लोग या देश के लोग विपक्ष को दुबारा मुका देते या दुबारा मुका नहीं देते लोग कंतर में ये सवाल नहीं है कि विपक्ष क्या कर रहा है लोग कंतर में ये सवाल होना चाहिए कि सत्ता पक्ष क्या कर रहा है सरकार क्या कर रही है इस सवाल को किज़ा रहा है विपक्ष ने क्या किया उसका लेखा जोखा जनता ने देखा अगर जनता उससे खुश होती तो परधान मंतरी नरेंदर मोदी नहीं होते फिर से मनमोहन सिंग देश के परधान मंतरी होते अगर मनमोहन सिंग देश के परधान मंतरी नहीं बने और नरेंदर मोदी को लोगा ने देश का प्रधान मंतरी बनाया इसका मतलब ये है कि मोदी जी आप जो है बाल पोथी की मनोहर कहानिया मत बनाईए ये मत समझाईए कि नहरू जी क्या थे ये बताईए कि आपने क्या किया है लोगों के खादे में 15 लाख रुपया पहुचा कि नहीं पहुचा इस सवाल का जवाब दीजिए इस सवाल का जवाब दीजिए कि लोगों को 2 करोड नौकरी क्यों नहीं मिली इस बात का जवाब दीजिए इस बात का जबाब दीजिए कि आपने नारा लगाया था पिसले चुनाओं में बहुत हुआ किसानों पर अख्या चाओ अब की बार मोदी सरकार क्या हुआ क्या हुआ किसान का किसान की हालत ये है कि 12,000 किसानों ने आख्या की है और किसानों को जो बीमा देने वाली कंपनी है उसको दस हचार करोड का मुनाफ़ा हुआ है ये है किसानों की हालत इस देश में और आपको सुनकर के आस्चर्ज होगा कि इस बार बनारस में तमिल नाडू के 111 किसानों ने ये संकल प्रिया है कि इस जूते परधान मंत्री के खिलाब वो नामंकन भरेंगे उनके खिलाब वो चुनाव लड़ेंगे बनारस से ये उनका प्रिस्टा एक करब किसान मर जाए खेतों में और उनका बच्चा जबान मर जाए देश की सीमा पर ये अपनी पीफ थप थपा करके भरजी राष्ट पाद राष्ट का मतलब क्या होता है राष्ट राष्ट के लोगों से बनता है अगर देश में किसान आत्म हत्या कर रहे हो अगर पैंतालीस साल में देश सबसे जादा बेरोज़गार हो अगर इस देश में इंजिनिरिंग करने के बाद नौजवानों को कहा जाए कि आप द इंजिनेरिंग किया है वो पकोना तलेगा ये किस बात का न्याहा है इस सवाल को आप समझे कि जिनके बच्चे सहागत दे रहे हैं जिनके पिताजी खेतों में मर रहे हैं ये दोनों किसान से लेकर जवान तक आज प्रधान मंतरी नरंद्र मोदी के खिलाब बनारस से रहा है ये इनकी हकिकत है और अमित्साह आ करके नास्त्र कभी की इस धर्ती पर हमको रास्त्रुबाद का पाठ पढ़ाने के लिए आये थे एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ ये कहते हैं तुखडे-टुखडे गैंग कौं कर रहा है तुखड़ा-टुखड़ा इस देश के अपने दिल पर हाथ रखिएगा और एक बार सोचिएगा कि किसने इस देश को टुकरा-टुकरा करने का प्लान बना रखा है आप ज़रा उसके बारे में समझेगे चुना हो रहा है वेगुसराय में चुना हो रहा है एक सकेंड हेंड मिनिस्टर हमारे पास चुना लगने के ल चेख कर लीजिए उनकी मिनिस्टरी क्या कर रही है इसके बारे में आपको कोई जानकारी नहीं मिलेगी जिस बात पर लोगों को पाकिस्तान भेजा जाएगा इस बात की बुरी जानकारी आपको भीजाएगा तो जब हमने ये सवाल पूछा, कि आप कहां के मंत्री हैं, आप देश के मंत्री हैं, हिंदुस्तान के मंत्री हैं, कि पाकिस्तान के मंत्री हैं, गिर्राज बाबु जराब यह हम को समझाती हैं, आप बात बात के कहते हैं, इन्होंने कहा, कि जो मोतीची की रैली में नहीं जा पहले कहल खीन कि कुछ भी हो जाए हम नवादा से ही चुनाव लड़ेगे नवादा से यदि नहीं लगने दिया जाएगा तो हम राजनिती से सन्यास लेगे सन्यास तो वो नहीं लिए वेगु सराय के लोग उन पिस तारिक को सन्यास देगा दिजेगा कि बुझाल खीना वड़किया दिराच गया बड़यास भड़ा लागे ठीडी न जोए पिचे लेगे थी बेगु सराक धर्ती चिक बेगु सराक धर्ती और पिछला पांच साल में लगातार इस सरकार ने बेवसराय की मिट्टी को अकुमानित करने का काम किया है। इस बात को आप हमको सोच करके बताईए कि किस मुख से इन्होंने इस मिट्टी के लाख को गदार कहने का काम किया। इस बात को आप सोच करके बताई के छोड़ दीजिये, हो सकता है कि आपको मेरी बात पर भरोसा नहीं हो, मान लेते हैं एक बात के लेकिन एक बात बताईए, खुद में भरोसा है कि नहीं है, अपने दिल पर हाथ रख करके बताईए, आपका दिल कहता है कि बेगुसराय में ग यह सहाब हम तो नमूना नहीं हैं लेकिन आपको देख करके लगता है कि आप गोड़से का नमूना हैं और मैं आपको कह देना चाहता हूँ कि ये धर्ती रॉक्टर बाबा साहब भीम्रा अंबेदकर की धर्ती है, ये धर्ती सहीद आजम भगर सिंग की धर्ती है, ये धर्ती महात्मा गांधी की धर्ती है, ये धर्ती वेगु सराय एक से एक सहीदों की धर्ती है, इसलिए अगर आ आप हमारा नमूना देखना चाहते हैं, तो पर्धान मंत्री से जड़ा कान में पूछ दिजिएगा, और बताइए कर्णिया याद आ रहा है कि नहीं आपको दिखाया है, नमूना तो हमने आपको दिखाया है, कि जितना जोड लगाना है लगा लीजिए, अपने लुटेरे दोस्तों को बुला लीजिए, खरीद लीजिए उनके दम पर, अपने मीडिया चैनलों को, लेकिन हम आपको बताएंगे, कि कॉर्परेट से पावर से चादा, पावर्फुल इस देश में विपल्फ पावर्ण होता है, यह बात, आपको एक बुड़े सपने की तरह याद आएगी, और आपको एक बुड़े सपने की तरह याद आ रहा है, इसी लिए आप अपनी पूरी ताकत लगा दिये हैं, एक मिनिस्टर सहाब को चुनाल लरने के लिए भिजे ह कि आप हमारे बहुत अच्छे मित्र हैं आप बस किसी तरह से हिंदू-मुसल्मान करके समसान कभरिस्तान करके बिगुसरा ऐसे चुनाव जीत करके आजाईए हम आपको कुछ ना कुछ पकड़ा देंगे जो इस देश में चाप लूसी के तुकड़े पे पलते हैं वही इस देश में मजदूर और किसानों के लगने वाले लोगों को तुकड़ा तुकड़ा कहते हैं इस बात को याद रखनीजेगा और ये जो चाप लूसी के तुकड़े पे पलने वाले लोग हैं इस देश को जो लूटने वाले पूंजी पती हैं उनके तुकड़ों पे जो पलने वाले लोग हैं इस देश में किसानों जवानों और इस देश के आवाम महनत कस्ती जो आवाज है उसको दबाना चाहते हैं लेकिन हम उनको बता देना चाहते हैं कि आप कितना भी जोर लगा लीजिए आप कितनी भी ताकत लगा लीजिए आप कितना भी जूच बता लीजिए लेकिन बेगु सराय के लोग अपना सच जानते हैं तो बेगु सराय के लोगों को ये मालूम है कि बेगु सराय की धरती राष्ट कभी पैदा करती है राष्ट सुद्रोही नहीं पैदा करता हूए अब रही बाद मुकदमे की तो यह साहब एक क्या एक वजार मुकदमा कर लीजिये हम तो जेल से निकल करके ही कह दिये थे कि जब तक जेल में चना रहेगा आना जाना जब तक जेल में चना रहेगा डर नहीं लगता है आपसे डर नहीं लगता है आप पूरी कोशिश कर लीजिए इस बात से फर्क नहीं पड़ता है आपको जितना हमको गदार कहना है कह लीजिए क्योंकि हम ये जानते हैं कि सच को को बजल सकता क्या तो एक सब्सक्राइब नखिता है रहे गलती किये हैं यदि तो बकवास करना बंद किजिए सबूत बेस कीजिए और हम जानते हैं कि आप अपना सबूत मिटाने में माहिड है लेकिन हम अपना कोई सबूत नहीं मिटा रहे हैं क्योंकि हमारा सबूत देश को तोरने के लिए नहीं देश को जोरने के लिए है इस बात को याद रखिये रहा जो लोग इस देश में चुनाव के वक्त हिंदू और मुसल्मान कर रहे हैं। जो लोग चुनाव के वक्त में समसान और कब्रिस्तान कर रहे हैं। जो लोग चुनाव के वक्त में मंदिर और मस्जित कर रहे हैं। दरशल वो देश तोरने का काम कर रहे हैं। और हुमको एक बात कह देते हैं कि इस धर्ती को अगर किसी चीज ने बचाई है तो वो है इस देश की गंगा जमनी तहजीव और गंगा जमनी तहजीव यह होता है कि जब हम बुत्रू रहे ना हम ना भीड़न लोग नारा लग ले रहे हैं भारतमा के चार सिपाही हिंद्यों मुस्लिन से खीशाए हम नारों को सुन करके बरे होए हैं और जितना छोटा दिमाग है उतने छोटे दिमाग से ही यह समझने की कोशिश करते थे कि इस देश की क्या खास बात है रमजान जब आप बोलेंगे तो राम का नाम आता है और एक हंधू के मंदिरों में बश्था है ये इस देश की खासेत कि आपक्यों गूंण करके देख लीजीए आप कई बार हिंदू और मुसल्मान में फर्क नहीं कर पाएंगे जो लोग हिंदू और मुसल्मान में फर्क कर रहे हैं जो लोग राम्मान और दलिक में फर्क कर रहे हैं उनसे मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ अगर इस देश में बुद्दे की राजनिती हो अगर तंत्र में लोगों के सवाल को महत्तु दिया जाए तो सोच करके हमको बताईए दिल पर हाथ रख करके आप हमको बताईए कि अच्छा इन्वस्टिय अधी बेगुसराय में बनेगा बरिया अगर विसकी ज़्यादा बेगुसराय में बनता है यह की शौक अच्याद सब्चाने श्युक्र जचाने है प flirtने ज़्याद तो सब्सक्राइब को सब्सक्राइब नोट निकाल लखी नान, ओकरा एक देनु ठाइक भेक लह, रोड पर, देखो को ओकरा जायत कुछ पुछ पूठुबे तभू समझियें, कोई अगर कहें, रूपा आले गरीक नाइन, एकरा हम नाइ छूब, एकरा दलीद छुल कहें, कोई कहें, ने, ने, तो मुसलिमान कहां हुआँ, मीट जे काते चेहां, उहें, दुहजड या नोट लेच्छाए, खुला केक उहें, हाँ चिदय छे, अफेर जेबोन, पुछा घरमा गर्वत्ती खरी देला ए तो उहें देबोवा लेतो, लेचेह ने, लेचेह, ने, लेचेह, ने, लेचेह, थेक बात, उम्रा कि यह चलते होई चाए लुगशा जब जाओं मसीन मां तो खोजो एक मुसल्मान कहां चाह यह दयाँ था ब्राहमान कहां चाह या दली काहां चाह अब दूमा तो अभिकास ने खोजे चाह दो भोट दभो जायत के नाम पर अखोजबो विकास भोट दभो धरम तर अखोजबो इस्कूल रोट दभो जायत पायत धरम तर अखोजबो सरग एक बात सोच लिजिए ये साजिस एक दिन में हमारे खिलाफ मही रची गई है इस साजिस को बरी ध्यान से गढ़ा गया है बुना गया है और इस ट्रैप में हम इस तरीके से फस गये हैं कि एक बार सिखाया गया पंची को कि सिकारी आएगा दाना डालेगा भूल से उच्पे फसना नहीं सिकारी आया भी दाना भी डाला पंची पोल भी रहे थे सिकारी आएगा दाना डालेगा भूल से उच्पे फसना नहीं फसे के हमको मालूम है कभी ये बेगोसराई चिलाए लेकिन जो चुनाव परचार के दौरान हुआ है उसको जरा आप गौर से देखिए एको नेता जी वाखिन बंदेल पिंगे वूजलो रोर एक पॉन खईन है सीखी खुसने सब्कुस तो ठीक है तर भूम्याद में भोटी नहीं है इन बात मुसलमान टो लाम जाए कहलखे अस्वाण से किस ब्सकुस ठीक है लेकिन मुसलमान तो मुसलमान को भोटतेगा तो जो है वहां उसक कुछेच रतरा सब्स कि हमरा जब कोई भोट दईये ने रह लाएगा है ये परेसान कथिल छते है कथिल काला जंदा लाएख हमर स्वागत करे लावे छते हैं अभी रस्ताम आयब करे रही आए तो एक नूनू हमरा भजबाग जंदा देखाएब करे रहे हमरा गिरीडाच जी बयान याए दाएगले गिरीडाच जी घर्खिन की हरा रंग उपर बेन लगा देना चाहिए कलिये बुरबर्ख बेन लगवेत पहले अपन जंदा हरियर का रंग बदलो घजपाग जंदा दखलो उकर आम हरियर रंग चाहिएगी ना अब बुजब जंदा ठीक्स नहीं देखलो इस बेगु सरा ठीक्स ने को हो बेगु सरा ठीक्स है नहीं पड़ाई चक्कर मसाहे चक्कर मन पड़ाओ अदोसर तरफ एक भाईजी छति अमरा मंच पर आती नमल योकी मुझले बात कदम कगा अमरा रैली मेलखीन फू बढ़ियां बढ़ियां बात को ललखीन अकालखीन की देश में भाईजपा को हराने के लिए सबको एकजुट होने की जरूरत है कि ठीक है हम सब लोग एकजुट हो जाते हैं भाईजपा को हराने के लिए उन्हें स्टिकट प्लैक्चे लेखिन बेबुसर हैं अच्छी बात है आज एक पत्रकार नहें को पूछा कि आप तनवीर हसन पे हमला क्यों नहीं करते हैं हम बोले क्यों करें तनवीर हसन तो थुदी कह दिये थे कि भाजपाद वहरूने के लिए सबको इकठा होने की जोगत है तो बोले तनवीर अच्छी पे हमला करने की जोगत है दो पान्च बारे अंसी रहे ना किए समांचde 5-3 बारे और बेटा जब बड़ा हो जाता है अब सबत्क प्रकषे कोले डिद्य में अगे आता है तो समाज में इसrasahallas कि जो राजलीते में बुजूड गी हैं, उनकी जिम्यवारी नौजवान अपने कंधे पे ले ले लेगा, पचीस साल वो सेवा करती हैं, और अंजबंते पे हैं ठीक रहेगा कि नहीं रहेगा, एक राज गोसा आए जाए सथी लोगी का, बहुत जोर, गोसा ए कलखिन की, गोस साथ नहीं देते हैं, मुझ का तो अचीस, मत बोल यही बात, यह बात कौन मानेगा बहला की कहना क्या BGP का BG मानेगा, मोदी जी भी इस बात को नहीं मानेगे, इस एस में कोई आदम इस बात को नहीं मानेगा, हम बस एक बात आप लोगों से कहना चाते हैं, चुनाव ये पहली बार नहीं हो रहा है। और हम इस बात के लिए लग रहे हैं कि ये चुनाव आखरी बार नहीं हो। इसलिए जो लोग इस तरह की भासा बोल रहे हैं उनको मैं एक अप्पील करना चाहता हूँ। साहब चुनाव तो आना जाना है, हिंदुस्तान को बचाना है, इस बात को दिमाग में डाल नीचीए। इसलिए मैं आप तमाम लोगों से आग्रह करना चाहता हूँ। कि हम लोग तंत्र को बचाने की लड़ाई लग हैं। इसलिए हमको संब्रक्रा परिचे देना है। हम लोग तंत्रिक लोग हैं, लोग तंत्र में भरोसा रखते हैं। जमूरियत को मानने वाले लोग हैं। इसलिए हम अपनी तरफ से अपना आपा नहीं खोए हुई। खोने की जोगत है क्या। बॉकलाती कौन सी टीम है। जो आर रही होती है। इसलिए हम लोगوں को गॉकलाना? नहीं है। किसी के ऊपर हमला करना? नहीं है। और जवाब देना होगा तो कहा देंगे? देना है। एक नम्मर में है। इसलिए मैं आप लोगों से आग्रह करता हूँ कि इस तरह के किसी बहस में हमको नहीं फसना है। कौन बी टीम है और कौन सी टीम हमको इस बहस में नहीं जाना है हमको इस बात को सोचना है कि बेगु सराइ के लिए क्या जरूरी है और देश के लिए क्या जरूरी है बेगु सराइ के लिए जरूरी ये है कि जिस तरीके से बेगु सराइ में लगातार महाओ खराब करने की तरकों को सभी जाती और धर्म के लोगों ने मिलकर बनाया है। बेगुत सराई की इस घुनिस्ता को हिंदू मुसल्मान मिलकर के सजाया है। इसलिए इस बहस में हम नहीं जाएंगे। हमारा मुद्दा ये है कि अगर हम चुना लग रहे हैं तो हम इस बात पर लग रहे हैं कि बेगुत सराई के तीस लाख लोगों का मान सम्मान के से बढ़ेगा। और कहते हैं ना कि मान सम्मान सिर्फ नारा लगाने से नहीं बढ़ेगा। मान सम्मान सिर्फ चुनाव लगने से नहीं बढ़ेगा। मान सम्मान इस बात से बढ़ेगा जब हम बेगुत सराई के मुद पर अपनी आवाज को भुलंद करेंगे और बेगुसराय का मुद्दा ये है कि बेगुसराय में आज तक एक उनिवस्टी नहीं खुल पाई है एक बात सोचकर बताईए कल्पवास मेला लगता है सिमड्या में लोग दर्भंगास आवे छे मुक्ती खाते रहे बेगुसराय को शचाही है था ह हमें लेमला कोज्यिंद दर्भंगास नहीं है यह में जमीन नहीं है और याकोंगास येह सवाला इस बात को आप समझेये यह हमारा सवाल है, अब सोचके देखिए, पढ़े वला बेगू सराइक मस्टर अब पढ़े वला बेगू सराइक, ज़लो जी, बेगू सलाइक लेकिन खोची कहां चछ रा लाया है, कोची मुख़र्जी नगर हो साहर, पैसा हमरे, रेंट जो दे रहा लिए हैं मकान मालिक वो हमीं दे रहा लिए हैं तरकारी खडी द रहा लिए हैं हमीं हो जो अपर और हुआ सब कुछ जो चेल रहा ले हैं वो हमरे एरक पैसास चेल रहा ले हैं तो वो कोचिंग वेगू सराइम नहीं चेल सके चाहें योपीए शीक तयारी नहीं है अज बात को सोचिए आज बेगु सराइ में वकवास की नहीं विजन की जरूरत है इस बात को आप समझे और विजन यह है कि अगर गज़ लोग रहते हैं उन तीस लाख लोगों के लिए योजना बनाएं तो बेगु सराइ हिंदुस्तान इंदुस्तान का सबसे अच्छा जिला बन सकता है, यह सारी खासे बेगु सराई को बहतर बनाया जा सकता है। इंदुस्तान का सबसे बन सकता है। इस देश में इस जिले में लोग आवासिय प्रमान पत्र बनाने के लिए जाते हैं। लोग घूस मानता है, तब कोई नेता को बिरोध करते हुए देखें हैं। नेता होत रखी है, अम्होन वो सची है कि पाँच सो अतीस हजार इनवर्स्टी आई आई टी एम सजिंदाबाद ठपा ठप बचंगे। ये हुती है बुद्ऑों की राजनिती, मुद्दों पर राजनिती होना बहुत जरूरी है। और बेगू सराय में वो तमाम संभावनाय हैं की बेगू सराय एक बेहतरीन जिल्हा बन सकता है। कैसे बन सकता है, खाली हमें हम इंसानी और बकवास करना ये लिए हैं, हमरा पास प्लान चेह, हमरा पास योजना अच्छा, एक बात हमको सोच के बताईए, कि वेगू सराय में मक्का उपस्ता है और नहीं उपस्ता है, हम मौल इन सिनेमा देखाएं के लो हैं, कि ठोंगा हम ल पूरा दुनिया कॉप करने खिला सके चिया है, कि संभावना चाही कि नहीं चाही है, तमाटर बेगू सराय मंच, चावमीन खान चाही है, विजली नहीं पहुंच लाई सब गाउमा, चावमीन पहुंच गे ले हैं, तो बेगू सराय एक टमाटर का अगल कोल्ड इस्ट्व सराय वरविगा, ये तमाम संभावनाएं बेगू सराय में मौझूद है, उन संभावनाओं की तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ जुमलेवाजी की जा रही है, और जुमलेवाजी की हालत ये है, कि एक बार फैक्टरी बंद करते हैं, और दूसरी बार फैक्टरी का आकर के सिलान्यास करते हैं, लेकिन बंद करने और सिलान्यास करने के बीच में जो सबसे बड़ी चीज हुई, उस बात को आप लोग उनको शायद याद नहीं हो, मैं याद दिला देता हूँ, वो ये है, कि सैक्रो पडिवार के सपनों को तबाह कर दिया गया, जो लोग फटलाइजर टांसीप पर आस्रित थे, उनके पनिवार को पलायन करना परा, हमरा भिनायव गुरू जी रह थे, भोरे खटारा साइकिल लेक ट्यूशन पर इनमें गुमे रहतीं गोरे गोर, जब टांसीपे नहीं नहीं रह लाए, तो ट्यूशन के रागाज को प जो बस पर चेड़ कावर है, चंद्री चोक उनसब जी खरीदें, जब कोई फैक्टरी लगती है, उसके साथ जब टांसीप बसता है, तो उस टांसीप के आफपास, उद्योग धंदों के साथ-साथ, रोजगार पाती का भी विकास होता है, लेकि या जो नया फटलाजर एक हजार लोग यदी हैं, तो कितना रोजगार पैदा होता है, ये फटलाजर और उस फटलाजर का क्या फर्क है, पहले आप इसको समझ लीचे, उस फटलाजर में जो यूरिया पैदा होता था, तो आज पास के किसानों को यूरिया सबसीदी के डेक प्रेक पर मिलता था, और आज यूरिया खाद का जो बोरा है, उसमें से पांच किलो खा दिये निकाल लिए हैं, पैटालिस किलो उसको बना दिये हैं, लेकिन अगरा लिखतो तीस परसेंट एक्स्ट्रा, उन्वस्टी जब बनेगी, तो यहां के जो लोग पढ़ने के लिए पलायन करते हैं, उन को पलायन नहीं करना परेगा, वेगू सराय का पैसा वेगू सराय में ही रहेगा, अगर इंडस्ट्रियल डेवलप्मेंट भी करना है, तो यह जो बड़ी इंडस्ट्री आएगी, तो वो हमको धूमा जादा खिलाएगी, रोजगार कम पैदा करेगी, खुल जाए, हमको तो यह भी वरोसा नहीं है, कि यह भी खुलेगा कि नहीं खुलेगा, खुल जाए तो हम इसका स्वागत करते हैं, लेकिन बड़ी इंडस्ट्री की तुल्ना में, अगर छोटी इंडस्ट्री का विकास किया जाए, तो जादा रोजगार पैदा हो सकता है, और पलायन को जादा जा सकता है, इस बात को समझें, और वो जो इंडस्ट्री होना चाहिए, वो इंडस्ट्री हो सकता है, और गरिनिक फार्मिंग हो सकती है, कि हमें यह मस्रूम हो गई बहा है, अब मोदी जी घातिलों गैजवे सले 4,000 रुपे की लोगी तीकेट चाहिए, अब मोदी जी सले, यदि सही मेनेजमेंट किया जाए, तो यहां के किसानों को उनके भसलगा सही डाम मिलेगा, और फिर किसान मैला, कुछला, धोती, पहना, गमचा लिया हुआ किसान नहीं होगा, किसान भी पढ़िया रेवन की चस्मा दय का बुलेट से चल देगी, दिक अच्छा, किसान में मोबाइल लेगा, किसान के हाथ भी लेपटॉप होगा, किसान के हाथ भी टैब होगा, क्यों नहीं हो सकता है, पढ़ा लिखा किसान नहीं हो सकता है, लेकिन इन लोगों ने देश की ऐसी हालत की है, कि मंत्री जी का बेटा मंत्री बनना चाहता है, मुख मंत्री जी का बेट कि आम इंका दियाना ही कह रहा है कि लेकिन किसान का बेटा क्यूं नहीं किसान बनना चाहता है तो किसानी और घ्यति की हालत खराग करती गड़े किसानी और खेती की हालत यदि बहतर किया जाए और पलायन को यदि रोका जाए और जो मानव संसाधन है सिक्षा मंत्राले का नाम सिक्षा मंत्राले नहीं है सिक्षा मंत्राले का नाम मानव संसाधन मंत्राले है उस मानव संसाधन मंत्राले में जदी मानव के संसाधन का मेनेजमेंट किया जाए तो मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे बच्चों को कोटा जाने की ज़ुरत नहीं है बेगु सराई का पैसा बेगु सराई में ही रहेगा बेगुसराई के सिख्षक बेगुसराई में ही पढ़ाएंगे और बेगुसराई का बच्चा बेगुसराई में ही पढ़ेगा और बेगुसराई का बच्चा सिर्फ बेगुसराई में नहीं पढ़ेगा बलकि आसपास के चीज़े और आसपास के राच्चों सभी बच्चे ब आपने आए कि ए सब्सेता चर्चा तो इस बाद की होती है कि बिग उस्राइब इस पार मुकाबला त्रकोनिय है कोन बोला कि मुकाबला त्रकोनिय है उसनी दीन में लोग लड़ा ही उसनी दूगा लड़ाइसा है उसती आमने सामने की होती है और ये लड़ाई दो लोगों के बीच की लड़ाई नहीं है ये लड़ाई एक जन्ने की लड़ाई नहीं है ये लड़ाई एक पार्टी को बचाने की लड़ाई नहीं है ये लड़ाई इस देश में तिरंगे को बचाने की लड़ाई है इस बात को आप समझ लीजिए ये लड़ाई इस देश में एक दल को बचाने की नहीं है ये लड़ाई इस देश में वहदलिया विवस्था को बचाने की लड़ाई है इस बात को समझ लीजिए इसलिए इस आमने सामने की लडाई में एक तरफ बेगु सराई जिले के लोगों का अपना आत्म सम्मान और मान सम्मान है और दूसरी तरफ बेगु सराई को जो अपमानित करने वाली ताक्ते हैं उनका जूट है इसलिए हम कहते हैं कि ये लडाई हक बनाम लूज की है और सच बनाम जूज की है ये लडाई लोगतंतर बनाम नोटतंतर की है और हमको पूरा भरोसा है कि इस लडाई में हक जीतेगा, सच जीतेगा, लोगतंतर जीतेगा इस बात का हमको भरोसा है इसी लिए जो हमारा भरोसा है तो हवाम थोरही भरोसा होएं के लिए आप लोग कमी है ना चारों तरव से आवाज आ रही है आ और यही कारण है कि BJP को हमारे खिलाब कहने के लिए कुछ नहीं है तो बीजेपी दो तरह का बीडियो बनाती है एक बीडियो मुशलमानों के बीच में घुमाती है और दूसरा बीडियो घुम्यारों के बीच में घुमाती है घुम्यारों के बीच में जाकर के कह रहे हैं कि भाई ये तो सेना विरोधी है ये तो टुकरा टुकरा गैंग का नहीं देता हूं मुझे सफाई देना पशन नहीं है लेकिन मैं एक सच आप तमाम लोगों को बताता हूं सच यह है कि सेना के नाम पर सबसे ज्यादा गंदी राजनीती अगर इस देश में किसी ने किया है इसमें भाजपा ने किया इस बाद का आप चाहिए तो राजनीती गंदी इसलिए है कि आज जब मैं यहां खड़ा होकर के बोल रहा हूं तो मैं यह सोच समझ करके बोल रहा हूं क्योंकि चुनाव आयोग के बार बार कहने के बावजूद पढ़ान मंत्री ने और अमिस साह और इनकी पूरी की पूरी पाटी ने चुनाव यूद सेना का नाम बार बार अपने भाशनों में लिया है और जब उसने लिया है तो यह जरूरी है कि बेगुस राज जिला को जो उन्होंने अपमानित किया है यहां से उनको एक मुद्धोर जवाब देने की जरूरत है तो मैं यह जवाब देना चाहता हूं कि मेरे घर से मेरे पडिवार से हमारा एक भाई इस देश की सेवा करते हूं अपनी सहादत भी है और आप कहते हैं कि हम सेना बिरोधी हैं हम सेना बिरोधी नहीं हैं हम सेना के नाम पर जो कुर्सी पाने वाले लोग हैं उनके बिरोध में खर हैं इस बात को जाने हैं हमारा साफ साफ मानना है कि किसी भी इस्थिती में सेना के नाम पे राजनिती नहीं होनी चाहिए किसी भी इस्थिती में सेना को घसीट कर राजनिती में नहीं लाना चाहिए सेना इस देश में अच्छुन है उसके उपर कोई सवाल नहीं खड़ा करना चाहिए और सेना का जो क जेना के सम्मान से अपना मान सम्मान का रख्षा करना चाहते हैं। और यहां जब वो भिगुष राय आये, तो उन्होंने सहीद पिंटु सिंग का नाम अपने मूँ से लिया। किस मूँ से वो नाम लेते हैं। किस मूँ से वो नाम लेते हैं। जिस दिन सहीद पिंटु सिंग का पार्थिप शरी पठना एयरपोर्ट पे आया था, ये पूरा का पूरा भाजपा का कुलवा अपनी रैली करने में बेस्त था, एक माला चरहने की फुर्चत नहीं थे इंदे था, और आज जब भाशन देने के लिए आए चुनाओ के बग्त तो चुनाओ के बग्त, चुनाओी रैली में बौगला की तरह गरदन हिलागर के चले गए, और एक बेगू सराय से पकड़ी कितना दूर था, बेगू सराय से पकड़ी बहुत दूर तो नहीं था, क्यों नहीं अब इस साग है, सहीद पिंटु सिंग के घरवालों से मिलने क लिए मैं ये सवाल इनसे पूछना चाहता हूँ, इनके पास समय नहीं था, इनके पास हई वक्त नहीं है, इस दैश में पीड़ित किसान और सहाधत देने वाले जवान के घर पर जाने की ये बात आप अपने दिमाग में डाल लीजिए, कभी देखा है, वोट और सफोर्ट के लिए अमीद साह मादरी दिकशित के पास गए थे। क्सान के पास इनको जाते हुए देखा है? कभी किसान जिसने आत्म हथ्या की हो उनके पड़िवार को आंसु पोच्चते हुए देखा है? कभी देखा है उनके साथ बैट करके ये खरना खा रहे हो? ये है इनकी हकिकत. और मन से खरा हो करके कहते हैं कि पुलवाना में सहीद होने वाले सहीद पिंटु सिंगों में सहादत देता। इनको इतना भी नहीं मालूम है कि सहीद पिंटु सिंग की सहादत पुलवामे में नहीं हुई थी। पुलवामा के बाद हुई थी। जिनको इतना महीं मालूम हो वो सेना पे तुछ राजनीती करते हैं और कहते हैं कि हमने पाकिस्तान में घुच करके पाकिस्तान को मारा नगता है जिसे मोधी जी पाइलट थे और हवाई जहाद चरहा रहे हो तो अभिनम गिरता कि मोधी जी गिर जाते हैं कौन गया था वहां पे देश के जवान गये थे ना इनका सच मैं आपको बताता है जिस मसूद अजहर पर बुलवामा का एट्रेक करने का आरोप है उस मसूद अजहर को किसने पकड़ा और किसने छोड़ा वीजेपी ने पकड़ा नहीं इस देश के जवानों ने उसको करने के लिए छोड़ा इस बात को आप जाने मुझे यह हकीकत है यह बात ठीक है कि जहाज का आप हरन किया गया लेकिन उस जहाज को छुड़ाने के लिए सेना तयार बेची थी मैं यह प्रस्म पूछना चाहता हूं कि तम सेना को क्यों नहीं आदेश दिया गया कि जाओ औ अधिक नहीं चुड़ेंगे यह सवाल में आपसे पूछा यह बैमानी है इस बैमानी को समझे यह बैमानी यह है कि आप दुकांदार से पंखा खरीद करके ले गए दुकांदार आपसे पूरा एक हजार रुपईया लिया पंखा जब आप अपने घर में ले गए पंखा को जब आपने लगाया नट भोल्ट टाइट किया स्विच दिया पंखा नहीं चला पंखा ले करके जब वापस गए आप दुकांदार को कहने के लिए कि यह बाए पंखा नहीं चल रहा है तो दुकांदार कहेगा कि हमारे देश के जवान कुर्वानी दे रहे हैं और आपको पंखे की परी हुई है अरे देश तो दे रहा है कुर्वानी जबान भी दे रहे है कुर्वानी तुम सशुरी बताओ कि पंखा गाया नहीं काम कर रहा है कि हमारे देश के जवान बीर नहीं है जब मोदी जी जणव नहीं लिये थे ना तब भी हमारे देश के जवान बीर थे थे कि नहीं थे अले आजादी के बक्त भी हमारे देश के जवानों ने अपनी बीरता दिखाई थे कि नहीं दिखाई थे तब मोदी जी आँख भी नहीं खोले थे तब भी हमारे देश के जवान बीर थी बताईए मोधी जी पहले पैदा हुए कि भागा सिंग पैसे पहले पैदा हुए ये देश को हमेशा प्यूरों को पैदा करती रही है ये बताओ साहब कि आप प्रधान मंत्री हो प्रधान मंत्री बन करके आपने क्या किया ये मत पंखे वाले की तरह बताओ कि पंखा काम नहीं कर रहा क्योंकि देश के जवान जो हैं वो भी रहे और तुमको पंखे की परी हुई है इस साजिस को समझे इस सरकार में कितनी चालाकी से अपना सारा का सारा नाकामी सेना की काम्यावी से छुपा देना चाहते हैं सेना की काम्यावी अपनी जगा सेना को पूरा देश सलाम कर रहा है और सहीदों के नाम अपनी सलामत भेज रहा है उनके लिए दुआया कर रहा है उनको आसिलबात दे रहा है और सहीदों के पड़िवार के साथ ठरा है आप ये बताईए कि बतोर पढ़ान मंत्री आपने क्या किया और आपने इस पहलवान को जो बेवु सराय लगने के लिए बेजा है इसने देश के लिए क्या किया है इस पहलवान की हालत ये है कि यह जांसद निधी का पैसा नहीं खर्च कर पाए और इनका मंत्राले जब से जादा नोल परफर्निंग मंत्राला है और मैं तो कहता हूँ कि हाथ कंगन को आर्सी क्या पढ़े लिखे को भार्सी क्या आप बेगु सराय के लोग हैं बेगु सराय के चारो चोगदी घूम करके देख लीजिए गिर्राज सिंग के नाम का एक पत्थर दिखाती जिए हम समझ लेंगे कि गिर्राज सिंग इस देश म बतहर मंतरी काम की है ये गुद्धार जब चुनाव आया है तो कह रहे हैं कि हमारा दो नाशा जब लिखात आदे नानी घर के लिए कुछ पिए हैं इस बात को आप समझे कि ये बहस कुँँ खडाकिया जाता है क्यों इस तरह की बाते की जाती है ताकि इनका जो काम है जो काम ये नहीं किये है उस पे कोई सवाल नहीं खड़ा कर सके कोई ये नहीं पूछ सके कि ठीक है देश जिंदाबाद भरत मता कीजे बंदे मातरम हिंदुस्तान जिंदाबाद सब अपनी जगह पे है सेना जिंदाबाद इनका आप जंदाबाद सब अपनी जगह पे है ये बताइए मोदी जी हमारे खाते में 15 लाग रुपईया डून ніहीं आया ये बताइए कि जवानों को दो करार पत्र था उस घोषना पत्र में जो आपने वादा किया था उन वागों में से कितने वादों को पुरा किया गया ये सवाल पुछा जाना चाहिए इस सवाल को घुमरा करने के लिए ये राष्ट वाद का नारा लगा रहे हैं एक बात मैं आपको कह देता हूं कि इनका इतिहास क इस देश के लिए लगने का इतिहास नहीं है, अंग्रेजों से माफी मांगने का इतिहास है, इस बात को याद रखिएगा, कि जब इस देश के लोग सहादत दे रहे थे, तब ये अपना कैडियर बनाने में लगे हुए थे, और जब देश आजाद हो गया, तो देश की आजा जावा है, एक धुखा है, पिकास करना इनका इजन्डा नहीं है, जिस तरीके से मंदिर बनाना इनका इजन्डा कभी नहीं था, सरकार बनाना इनका इजन्डा था, इस बात को आप चान दीचे, सरकार ये हर बार बना लेते हैं, लेकिन मंदिर नहीं बनता है, और मंदिर ब कि अगर हिंदुस्तान में राजनीती होगी तो लोगों के मुद्टों पर होगी और लोगों का मुद्धा है कि सब को सिख्षा सब को काम मजदूर को मजदूरी किसानों को उनके फसल का दाम हिंदू हो या मुसल्मान सब को मिले बड़ावर का आत्म संबान ये हमारा हुटा है इसलिए हम आप से आकरह करने के लिए आये हैं कि जब आप 29 तारीख को मतदान करने के लिए जाएएगा तो आपको एक एतिहासिक फैसला लेने की दरकार है। यह दरकार इसलिए है कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया आपके तरफ देख नहीं है। पूरा देश आपके तरफ देख नहीं है। कोई लोग बाहर से आते हैं, आते ही बेबु सराई की मिट्वy को चुम लेते हैं। उसकी मिट्वy अपने माथे पर लगा लेते हैं। और कहते हैं कि क्या लाजवाभ है या धर्ती, क्या लाजवाब या मिट्वी जो यहां से blocking पैदा होते हैं। इसलिए लोग अपने अपने हिस्से की लड़ाई लग रहे हैं, लोग इस देश को बचाने की लड़ाई लग रहे हैं, कोई लोग फेस्बुक पे इस देश का जो सच है उसको सामने ला रहा है, और देश का सच जब सामने लाया जाता है, जो सरकार के समर्धक हैं, तो गालिय आपने हिस्से की लड़ाई है और यह तमाम लोग पूरे देश और पूरी दुनिया में अपने अपने हिस्से की लड़ाई लड़ रहे हैं, लोग कंद्र की लड़ाई लड़ रहे हैं, न्याय और बड़ावरी की लड़ाई लड़ रहे हैं, आम आवाम के हक और हुप की लड़ाई लड़ रहे हैं, वो तमाम लोग बेगू सराई के लोगों की तरफ आसा भरी नज कि अपने हिस्से की लड़ाई लड़ेगी इस देश को सब्सक्राइब करने के लिए जाईएगा कि यो मतदान तो इस आधारन मतदान नहीं सब्सक्राइब करने के लिए जाईएगा कि जिस तरीके से भाजपा ने वेगु सब्सक्राइब के लिट्टी को बदनाम किया है इस बात को आपको याद रखने के लिए आप ये समझ लीजिए अगर ये मेरी व्यक्तिगत कराई होती अगर ये मुझे व्यक्तिगत तौर के देश्टोरी कह रहे होते तो इन से करने के हो इस जाए बताय है तो जो हाथ कर लेके हमको कोई भीयकति नहीं है या क्राणूनी मामला नहीं है ये एक राजनितिका और ये राजनितिक कलंभ बेगु सब्सक्राइब के लोगों के मात्तों पे लगाया गया है इस पाक आत करने चाहिए और ये साइट बेगु कि प्रहाए की मिट्की को बजनाम करने से पहले गार वार प्रोचा होता ताया बात में आपको बता देते हैं और रही बात अरोग प्रोचा हुआ कि इस जोच कोछा होता है यहां कि बिक भरता देताइब प्रोचा देता हूँ कि यह आरोग जूच है और सुसर्ग को कि sam esa noises तो यस सर्कार अधेकब में lugμοлох तो गुमरा बुझे, तो इस उसारकार दिराच जैसे नकारा अम्हंती को हमारे उपकर थूमने का कोसिष करेगी, उसको करारा जबाब मिलेगा, उसको कुटोट जबाब दिया गाएगा, इस बात का हम को तुरा भुरुसा है, इसलिए मैं आप तमाम लोगों से आतर करने के लिए आया हूँ, कि आज का वक्त एक गंभीर वक्त है, इस गंभीर वक्त में हम तमाम लोगों को एक चुट रहने क जरूरक है और ये एक जुटता, वैं बार बार आपसे कह रहा हूँ है। ये एक जुटता, एक जण्ड़ की और एक रंग की जुटता नहीं है, इस बात को जिमाग में ठाली चीह है। एक पत्रकार ने हम से पूछा, कि आपकी गारी पे आपकी पार्टी का जण्ड़ा क्यों जण्ड़ा लगा करके नहीं घूंग रहे हैं, हम बिना जंड़े का घूंग रहे हैं, हमको पूदा भरोसा है, वेवु सराय के लोग आप फोल करके इसको देख रहे हैं, अगली बार जब प्रइस तारीक को परिनाम आएगा, तो हमारी गारी पे तिरंगा जंड़ा लगा ह इसलिए मैं आज तमाम जबों से आग्रा करने के लिए आया हूँ, आज एक बड़ी मज़दार चीज हुई, जब हम लोग पतियात्रा के लिए आ रहे थे, तो रास्ते में एक बाराग जा रही थी, बाराग की गारी पे पूर्ष्टे कित्का हुआ था, कनहया संग प्रीती एक दोस्त ने मज़दा करते हुए कहा, कि यार ये पढ़ करके हम तो ऐसा क्यों लग रहा है कनहया भर्ष्टे मोती, हमने कहा दोस्त, ये लड़ाई कनहया भर्ष्टे मोती की नहीं है, ये लड़ाई एक गरफ भूद बोलने वाले विरूदी, जो कहते हैं कि सरकार कुछ कुछ भी करें, ये नहीं बताती है कि मोती जी ने क्या अच्छा ताम को, कहते हैं कि सरकार कुछ भी करें, क्या है हमको दोल को रुपे लीते पेट्रोल क्यों नहीं खरीदा करें, हम भोट सरकार को ही देगें, एक तरफ वो लोग है, जो कहते हैं कि अगर हमने भोट दिया ह मोजी जी को, हम मोजी जी से सवाल भी करेंगे, आपको गाली देना है, गाली दीजिए, आपको मुकदमा करना है, मुकदमा कीजिए, आपको गोली देना है, गोली दीजिए, आपको जेल देना है, जेल दीजिए, हम सवाल पूछेंगे, और परधान मंत्री से सवाल पूछना देश भक्ती है, इसलिए मैं आपके कहता हूँ, कि आपको कितना भी देश भोही कहते रहें, देश हित में, जन हित में, सरकार से सवाल पूछते रहें, सत्ता से सवाल पूछते रहें, यही भक्त का तकाजा है, यही म्याय की लडाई है, इसलिए मैं कहता हूँ, यह लडाई क जब मोगी वर्षित वीड़ आफ इंडिया की लड़ाई है, तो उनको जितनी ताकत लगाना है लगा लें, वीड़ आफ इंडिया जीतेंगें, और इस वीड़ आफ इंडिया को अगर मजबूत जवाब और ओपनिंग कहीं से मिलेगा, तो बेगु सराइ की घर्टी से मिलेग इस बात तो हमको पुरा फ्रोसा है, तो उसरा इतिहास बनाएगा, और इतिहास बनाने के संबंद में एक बात हम आख को कहते हैं, ये जीवन का एक इतफाक है, इतफाक ये है, कि नमबर हमको एक मिल गया है, एक नमबर मिला है नहीं, ये बात में, प्लीज ये बात में, नम्बर हमको एक मिल गया है और हमारा निसान जान चांधे है क्या है पज्ञ्रसtonis ना गओं काट लिये हैं ना कॉन्चीस काटे हैं पोजा बना लिये ना होट का पोजा भी स्धॉयार रखिए इस देश नहीं पूरी दुनिया को एक संदेशा देगे इस देश में लोग तंत्र जिंदा है और वेभू सराय ने उस लोग तंत्र को अपने सर्टाइब बना करके रखा है यह जबाब हमको पूरी दुनिया को देना है इसलिए मैं आपसे आग्रह करता हूँ कि 29 तारिक को जाईए मतदान कीजिये और ये अपने दिमाग में रखिएगा कि इस बार लड़ाई दल की नहीं दिल की है इसलिए जब आप मतदान के सामने जाईएगा दिल की फुकार सुनिएगा और दिल की फुकार यही होगी कि पुसरा के मन सम्मान को बचाना है इसी आसा मिश्वास के साथ आप कमान लोगों को सुम्रिया राकते अपनी बात को जुक्त करता हैं सुम्रिया इंकलाव जुनदावाद हमारी एक ना जुनदावाद